ने WFI की अध्यक्स ब्रज़ भूशन के खिलाप में महिला रेशलर की याचिका पर सुनवाई गुरुबार को बंद कर दी है सुप्रीम कोट ने कहा कि महिला रेशलर की को सुरक्षा दी गई है सुप्रीम कोट का फैसला तब आया है जब जंतर मंतर पर धरना दे रहे पहलबानों और पुलिस कर्मियों के बीच में जड़प हुई है जंतर मंतर पर बुदबार देर रात हुई जड़प में पहलबान राकेश यदव और बिनेश फोगार्टिक के भाई दोस्टेंत को कई चोटें आई है दिल्ली पुलिस का कहना है कि रेशलर पर बल प्रियोग नहीं किया गया है जबकि पांच पुलिस बाले इसमें घायल हुए है हमने पुलिस कर्मियों का मेडिकल भी करभाया है कोई भी नश्री की हालत में नहीं पाया गया है